मंगल करे या मंगल हरते मंगल जीव है दीव है द्यारे मंगल करे या मंगल हरते जो भी मंगल का व्रत करते पूजे मंगल वाद मंगल करे या मंगल हरते भर देते भंदा मंगल देव है बड़े दयालू मंगल वार जो दिल से पूझे सब खुशिया मरसाते हैं धरती मा के बने लाडले मंगल वार जो पूझे बजरंग हनुमान जी सखा है उनके जाने न कोई साथ मंगल करे अमंगल हरते भर देते भंडा एक बार की कथा सुनाओं एक ब्रामर नगर में रहता घर में नहीं संतान थी उसके जीवन बिन संतान अधूरा अपनी पपनी से वो कहता औरों की संतान देखके देते पत्थर सावो सहता ओ जावैद्य तंत्र और मंतर खूब किये उपचार मंगल करे अमंगल हरते बर देते भंडा एक दिन गामर अपने घर से चला गया करने व्यापार पहुँच गया पर देश में वो तो जर्बे पत्नी करे विचार हनुमान के व्रत्वो करती दिल में गहरी शधा था रामभणु धरह कर्म कमाए पिश्वर से नित करे पुपा हनुमान जी की किरपा से धन की हुई भरमार मंगल करे अमंगल हरते बर देते भंडा एक दिन मंगल वार जो आया रामभण को व्रत की सुध लाए पर उस दिन घर में नहीं था कुछ रापड़ी भोग बना नहीं पाई खुद तो भूखी रही प्रामणी इश्ट को भोग लगा नहीं पाई मन में हुई फिर ग्लानी उसके पर्मों कुछ भी करना पाई प्रण कर लिया उसने बड़ा भारी सुनते जाना साथ मंगल करें या मंगल हरते भर देते भंडा साथ दिनों तक भूखी रह गई आठ वे दिन मंगल जब आया भूख से तन में हुई कमजोरी पर उसने भोजन नहीं खाया बिना खाये और बिना पीये कुछ एकदम फिर चक्कर साया हो गई वो बेहोश बेचारी फिर गई इश्वल की फिर मोया भक्ती की देखी परकाष्टा हनुमान आये द्वार मंगल करें या मंगल हरते भर देते भंडा अनुमान जी प्रकट हो गए नखिया के दुखडे हरने को हाथ जोड चरणों में गिर गई चरणों के भुती करने को संकट मोचन संकट हरते जो जाए उनकी शर्ड को ते डाला वर्दान पुत्र का दिगमा के जोले भर दे को सारे संकट दूर किये दी खुशिया अपरंपाथ मंगल करें या मंगल हरते भर देते भंडा हो गए अंतर ध्यान हनूमत प्रामड दिल में खुशी बनाए कुछ दिन बाद में पुत्र हुआ एक प्रामपड के घर मंगल गाए नाम पुत्र का मंगल रख दिया मैया पुत्र को लाड लड़ाई कुछ दिन बाद लोट के घर में घर दे सूसे ब्रामगड आई घर में देखा छोटा बालक करने लगा विचार मंगल करें या मंगल हरते भर देते भंडा अपनी पत्नी से फिर पूछा कोन है ये बालक बतला किसका पुत्र कहां से आया मुझको सारी खोल बताओ पत्नी बोली पुत्र वापका रख साजन दिल में घबराओ रामभण को तो शंका हो गई पथा अभी तुम सुनते जाओ चरित्र हीन है मेरी पत्नी आये गलत विचार मंगल करे या मंगल हरते भर देते भंडा एक दिन बच्चे को संग लेकर अंचा वो जंगल में जाए एक कुए में बच्चा गिरा दिया पत्नी बोली खाहां है मंगल पत्नी को ना कुछ भी बताए पत्नी भी जब जिद कर वैठी जूठ बोल कर दे समशाए रोने लगी पत्नी बेचारी दिल से करे पुकार मंगल करे या मंगल हरते भर देते भंडा ब्रामन ज्यान करे बजरंग का देर गई बजरंगी की माया कुछ ही देर के बाद में भक्तों मंगल हस्ता हुआ घर आया पाकर बेटे को पत्नी ने पुषबो करकी गली लगाया देख के ब्रामन अचरज करता धीद न कुछ भी समझ उपाया पत्नी गुण गाती हनुमत के करे पुस्त्र को प्यार मंगल करे या मंगल हरते भर देते भंडा करते बंगल हरते या मंगल भर देते भंडा नात को जब ब्रामन था सोया अपने भे बालाजी आए बोले ब्रामन से बालाजी पत्रत कोत्र से क्यों पुराए देरी पत्नी है पति व्रता जिसको तू खुल हीन बताए मेरी कृपा से ये है जन्मा मंगल तेरा पुत्र का हाए अपने पुत्र को अपना ले तू मत कर सोच विचार मंगल करे या मंगल हरते भर देते भंडा आख खुली जबूस ब्रामन की साला सपना याद है आया गलत सोच लिया था पतनी को अपने मन भीवों पचुताया गोदी में लेकर बेटे को प्रामन की फिर लाट लड़ाया धन्यवाद किया फिर इश्वर का प्रामन की भंडा राया सो सो बार किये सजदे और भूलाना उपकार मंगल करे या मंगल अरते भर देते भंडा करते मंगल हरते या मंगल भर देते भंडा अब तो दिन और रात ब्रामन मंगल वार का व्रत करता वो सत्सन भजन की रतन करता इश्वर ने भी उसके घर में दन धान्य भंडार राया चारों और इश्ट अपने का दिल से करे दिदार मंगल करे या मंगल हरते भर देते भंडा करते मंगल हरते या मंगल भर देते भंडा चारों और बढ़ गया था वैभव समसंकट उसके मिट जाए बाला जी की भक्ती करतें, जीवन में नागधी सताई, जो भी दिल से करें अर्चना, रहे दोश पीडा पिट जाई, मंगल के दिन सवामनी का, रास चोग ना बढ़ता जाई, हो जाता कल्यान जगत में होती जैजैकार, मंगल करें, मंगल हरते भर देते भन्दा घरते मंगल हरते मंगल घरते भर देते भर द्दा ओ, शुभु मंगल वार की कथा सुनाऊं हनुमत चरणन शिश नवाओं लाज रखे मूरी हनुमार, लेखन को बल दे बेग्यार ओ, अंजनी माता के ये हैं दुलारे के सरी नंदन देव हन्यारे शक्ति शालियति वलवान सारी वो रोजे हनुमान ओ, बाल समय दिन कर ग्रस लीन हाँ अपने बल का परिचय दीन हाँ देव इंद्र तब हो एरे हैरान मारा अच्र था के ये हाँ ये काम ओ, पवन देव तब क्रोध में आये पवन रुकी सब देव अकुलाए इंद्र कुदीर हशमा का दान अंजनी लाल अपने बलवान ओ, और शी श्राप से शक्ति भुलाई ऐसी लीला काल रचाई दी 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 वसलो कथा का ग्यान आगे सुने लो क्या है भखान ओ, त्रेता में जब राम जी आए सीता हरण से थे अकुलाए तब ही राम से मिले हनुमान यारे दशा का सब संग्यान ओ, हनुमत ही सुग्रीव मिलाए राम प्रभु तब हल सुनाए पूछे रहे प्रभु वर्थे निदान कैसे बनेंगे बूलो का ओ, आभूशन सुग्रीव दिखाए नब से गिरे थे मैंने उठाए राम लिये उन्हे को पहचान ग्यात हुआ सीता स्थान ओ, राम ने तब बाली को मारा दुख सुग्रीव का सब निस्तारा मुझा था तब जैश्री राम राम हिनारा यर्ण भगवान ओ, हनुमत को आदेश था दीन्हा सिया सुध लाओ, काज ये दीन्हा मुल जन में थे तब हनुमान कैसे करेगे राम के काम ओ, जाम वन्त तब याद दिलाए बिसरी हुई शक्ति वो पाए तब तु गरजी श्री हनुमान जोर से बोली जै श्री राम ओ, लांग समंदर लंका में आए राम नाम के स्वर को पाए सोची रही किस का अरस्थान लंका में बोले को ने राम का ना ओ, हनुमत कथा हमने ये सुनाई कथा वडी पावन सुखदाई राम चंद के भरक्त माहान जैसी अराम पूलू जे हनुमान ओ, भक्त विभीषण रावन भ्राता राम सनेही भगत का हाता ओ, ही गाविराम का ना पावर उसका था स्थान ओ, अशोक वाटी का वन में आये बैठी सियाग को वह दे पाए मुत्री की राईली इन्हा ग्यान सीता नेली वो पहेचान ओ, वचन दिया सीता को बज रंग रघुवर ले जाएंगे तुम्हे संग सीता नेली वाते मान हर शाय तब श्री हनुमान ओ, ब्रह्म वास्त्र के पाश में बांधा हनुमत राम के नाम को साधा लंका जला दे बड़ी शम शान लोटे तब बज रंग हनुमान ओ, देख के रघुवर तब हर शाय हनुमत ने सब काज बनाए हनुमत बोली मैं हूना दान आपकी किर्पा सब शेरा ओ, मित्र सुग्रीव तब से न सजाई लंका पे कर दी थी चड़ाई यूथ छिरा था तब अविराम गरजे बज रंग जे हनुमान ओ, मेगनाद तब शक्ति मारी घात लगी लक्षमन को भारी मुर्चित हो गई देखे हनुमान अखु लाए तब मेरे शेरा ओ, लाए संजीवन लखन जी आए हनुमत राम के काज बनाए देरिया देखो जीवन दान बोलो बज रंग जेरे माहान ओ, कुम्भ करण मेगनाद को मारा पापी रावन को संघारा योटी अवर्धे को राजारा संग में आए देखो हनुमान हो करते सदा रघुवर सेवकाई सेवा इनकी राम को भाई मले उग में तुम देव माहान पूजे तुम को सकल जाहान ओ, अजर अमर तुम देव कहाए सीता से वरदान है पाए दिया हनुमत की है माहान बोलो भद तुझे हनुमान ओ, हनुमत महीमा हमने सुनाई कथा वड़े पावन सुखदाई राम चंद की भक्त महान जैसी आराम बोलो जै हनुमान कि युमत महान आराम चंद की धिन की भावन जातास कि लोड़े राम जातास जातास तुम महान जातास कथा ये मंगलवार थी तुमको दू मैं सुनाए सुन ली जो सब ध्यान से बेडा पार लगाए मंगलवार है शुभ दिन प्यारा फनुमत का है दिवस ये न्यारा राम भक्त अतित्रिय का हाई रगुमर सेवा करते जाए कोई न करे इनसी सेवकाई सब का मंगल करते भाई राम नाम जो मन से गाते हनुमत के के पापा जाते दिवस ये मंगलवार का होता बड़ा महार मजरंग का जो ब्रत साधे होते पूरण का एक दिवस ऐसा था आया राम सिया का दर था भाया राज सिंहासन दोनों बैठे हनमत चरड की सेवा करते सीता ने तब इच्छा जताई पृत्वी दशा क्या कहो रगुराई क्या घटता है रिश दिखाओ जन जन का मुझे हाल सुनाओ सीता के कहने पर ही लीना हाथ उठाई पृत्वी की एक एक घटन सीता को दिखनाई हनुमत ने तब नजर गडाई द्रिश ऐसा देखा भाई एक पंटित करता था पूजा राम भजन में वो था दूबा पूजन वंदन नित करता था राम नाम दिल में बसता था बज रंग को वो भगत थभाया दिल लूजा के मन में आया सेवा भक्ती देख कर मन में उठत विजार राम सिया भी देख रहे करे पंडित मनुहा गाओं का मुखिया तब ही आया उसने पंडित को समझाया बोना कोई उपाय सुझाओ बढ़ी चड़ावा कैसे बताओ दान यहां पर कोई न करता मंदिर का खरचाना चनता आएगी हनुमान जयंति कैसे बनेगी चिंता लगती अगर चड़ावाना चड़ा दूंगा तुम्हे निकार ऐसी दीचे दावनी कैसा था जनजार राम ने तब हनुमत को देखा आज्या दीनी धरा पे भेजा बोले भक्त की नाज बचाओ आरज सारे जाए बनाओ हनुमत ने रूप को बदना एक तेज काया से निकना एक सचन का रूप बनाया मंदिर पथ पे पग को बढ़ाया भक्त के मंदिर जा पहुँचे बजरंगी हनुमान बंडित करता चाप था बोले जैसी आरा सजन बन मंदिर में आए पंडित के सम्मुख वो जाए पंडित बोला कहां से आए क्या मनसा है आप बताये सजन ने मनसा को बताया नाम सदानंद अपना बताया रोजगार कोई मुझको बताओ मंदिर की सेवा में लगाओ पंडित चिंता पड़ गया दीन हु कोन साका पैसे दीनी को नहीं करता नहीं कोई दान पंडित तब थोड़ा सकुचाए मंदिर की सब दशा बताये बोला तुमको धन कैसे दूँगा काम पे कैसे मैं रख लूँगा हनुमत ने तब उनको बताया धना चाहूं ये समझाया चरणों के बस फल मिल जाए मेरा गुजारा सब हो जाए पंडित को ये ठीक लगा दे दिया सेवा का प्रभु चरणों के फल दूगा ना दूँगा कोई दा सदानद अब काम था करता जाडू पोच्छा करता रहता करता मंदिर की रखवाली सेवा के थी बात निराले प्रतिमा पर जो भोग लगाता खल मेवा वो ही बस पाता चरणों में नित ध्यान लगाए असली रूप ना अपना दिखाए कोई न जाने बात को ना ही सका पहचार बंदिर में साक्षात थे रामभक्त हनुवा एक दिन मंगल वार था आया व्रत साधा था भक्तों को भाया सारे भक्त जन ध्यान लगाते चरणों में सब शिष ना हाते सदानंद भी ध्यान लगाता हनुवत रूप में नाच रहा था भक्त बड़े दे थे हर शाय बजरभ रूप में कोन यह आए असली रूप में नाच रहा रामभक्त हनुमार चड़ा चड़ावा था बहुत फूप दिया सबदान है रत में पंडित ने देखा कौन रूप हनुवत ने बैठा ये है सदानत मन में आया इसने ही रूप बनाया दान दक्षिना को तब देखा पंडित ने उसको नाटो का हनुवत जब जब नाचत जाए देखो चड़ावा चड़ता जाए पंडित ने तब सोप दिया सदानन दको का हनुवत वीश बना नाचो बन जाए गेखा हनुमत उच्चव तब था आया गाओं का मुखिया था हरशाया दान दक्षिना बहुत था पाया मन्तिय के कारज भी लगाया मनी थी तब हनुमान जयंती धन दान की कमी नहीं थी सारी भक्त जन मंदिर आते हनुमत की जाकी को पाते सोने की प्रतिमा गड़ी जोड के सब धन दाव प्राण प्रतिष्टा करवादी सोहित थे हनुमान एक दिवस ऐसा था आया मुखिया ने पत्नी के भाई को बुलाया मूरत तब उसको दिखलाई हनुमत प्रतिवामन अतिभाई उसके मन में लालच आया इसे चुरालू ऐसा भाया पूछे दाम पे गर मैं बेचू ने धन ताफिर नैना देखू रात वो मंदिर में घुसा चोरी का किया का पंडित ने मंदिर खोला देख हुआ है राम सदानंद ने सब था देखा चोर गोस ने धर दबोचा हनुबत बन के सोटा निकाला प्रतिमा को ली रात सिकाला बजरंगी ने क्रोध दिखाया पाप मान ले उसे समझाया साथ में बेरे बंदिर चलना चोर है तू ये सब से कहना सोटा पड़ा हनुमान का मान गया वो बात प्रतिमा चोरी से हुआ सब को था आगात इधर थे सब है रत में आए चोर कोन है समझ ना आए इतने पे सदानद था आया साथ में अपने चोर को आया सबने गौर से देखा भाला वो था मुक्या जी का साला मुक्या जी को प्रोध था आया जेलिउसे तब था फिजवाया सदानद को मान दिया किया था ऐसा काम अब भी कोई ना जान सका ये है श्री हनुमान रामसिया तब नगर में आए माया सारी सब समझाए पंडित का मन तब हरशाया भजरंगीता दर्शन पाया सुखी हुए सब नगर निवासी भनुमत ने सब दशा बदल दे राम की आज्या को तब पाया भनुमान ने रूप दिखाया कारज सब पूरण हुए पाया सुख का धान मंदिर भव्य सज गया ऐसा दिया वरदो मन भगतों का था हरशाया हनुमत की किरपा को पाया मन से जो हनुमत को मनाए मंगल उसका सब हो जाए मंगल का दिन है शुभकारी हनुमत की है महिमान्यारी मंगल और शनिवार मना लो पर मुखते का इन से पालो बथा ये मंगल वारती सुनो लगा कर ध्यार भवसी तोरने वाली है देती है सुख गार कथा ये मंगल वारती सुनो लगा कर ध्यार हनुमान बजरंग बनी करेंगे पूरण काम अला बना को हर लेते संकट सभी मिटाए अंजनी नाला के किरपां जिसको भी मिल जाए बाराजी हनुमान देव बड़े है महान बाराजी हनुमान देव बड़े है महान मात अंजनी के प्यारी अवन पूत्र है दे रिधी सिधी देती है करे जो इनकी सें राम भक्त जग सी न्यारी ऐसे है हनुमान भूत प्रेत व्याधी कटती रटलो इनका नाम बाराजी हनुमान देव बड़े है महान आरायन इतु बालत था राम भक्त तहराई रगुवर की भक्ती के संग हनुमत को भी ध्याए मात पिता से मिले उसे ऐसे थी संसकार उसमें जागा तब से ही निष्ठा का व्याभार बाराजी हनुमान देव बड़े है महान रोज सुभा पूजन करे भजन वो करता जाए हनुमत की अनुकम पासे जीवन चलता जाए शहर में पढ़ने को गया पाना था रोजगार पढ़ना लिखना पूड हुआ फिर भी मन में भार बाराजी हनुमान देव बड़े है महान बाराजी हनुमान देव बड़े है महान रोजगार के कारण वो दरदर धके खाए लेकिन उसको नोकरी कहीं न मिलने पाए पैसे सारे खत्म हुए नहीं किराया पास अब उसको रोजगार के आगे नहीं थियास बाराजी हनुमान देव बड़े है महान बाराजी हनुमान देव बड़े है महान वो तो ठकके चूर हुआ पहुचा अपनेगा सोच रहा थोड़ा करलू घर को जा विश्रा पिता हुए नाराज थे मिलाना रोजगार रोता थाना रायन तब हो कर के लाचार बाराजी हनुमान देव बड़े है महान बाराजी हनुमान देव बड़े है महान गाओं में मन लगता नहीं शहर को आया नार्ट बक्त कमारा था दुखी रहा था खुद को कोस्त अगले दिन जब सुभे उठा किया था पूजा पार्ट रोता था वह फूट कर हनुमत प्रतिमा पास बाराजी हनुमान देव बड़े है महान बाराजी हनुमान देव बड़े है महान सुभ ही संदेशा आया आजाओ ततकार मिल जाएगी नौकरी मिलनो बस एक बार अस्पताल था बहुत बड़ा गया था वो कईमान दस्तवेज को देखकर दिया था तब दोतकार माराजी हनुमान देव बड़े है महान अस्पताल पहुचा था वो की थी सारी बार समझ न आया था उसे क्यों बदले हाना नौकरी जब उसको मिली मन में खटके बार पता नहीं नादान को थनुमान थे सारी माराजी हनुमान देव बड़े है महान बाराजी हनुमान देव बड़े है महान बड़े अफसर से मैं मिलों सोची तब नादान हैरत वाली बात थी हुआ ये कैसे का अफसर ने बदलाया था सचन आया ए चहरे पे इतनो रथा गुण से भरा विवे माराजी हनुमान देव बड़े है महान माराजी हनुमान देव बड़े है महान देखने में लगता था वीर धीर बलवान उसने सिफारिश मुझ से कि इनको देना काम तब ही बुलाया है तुम्हें किया ये पूरण काज ओफिसर से पता चला आखिर क्या है राज बाराजी हनुमान देव बड़े है महान बाराजी हनुमान देव बड़े है महान धूप वो दुख के ढल गई आया उसको ग्यार करने से फारिश जो आये वो थे श्री हनुमान राम के आज्या का करके या था सब ये काज हनुमान जी रखते सदा अपने भक्त की लाज बाराजी हनुमान देव बड़े है महान बाराजी हनुमान देव बड़े है महान व्रत साधी थे तब उसने 21 मंगलवार भ्यान किया बड़े प्रेम से देखते ये उपकार चालीसा का पाथ किया चोर चड़ाया लाल तिलक लगा सिंदूर का थों गया मानुमान बाराजी हनुमान देव बड़े है महान बाराजी हनुमान देव बड़े है महान नारायन के भावसरन हनुमत को थे भाई किरपा की नहीं सुख दिया तब ही काज बनाए मंगल और शनिवार को जो भी मन से मनाए रिधी सिधी नव निधिया हनुमत से पार जाए माराजी हनुमार देव बड़े है महार माराजी हनुमार देव बड़े है महार महंदीपुर में धाम है साला सर अस्थान घाटे वाला काशी में बजरंगे का अधा अलावला सारी हरले संकट का करिनाश सच्छे मन से भजल करो हनुमत का करो बास माराजी हनुमार देव बड़े है महार माराजी हनुमार देव बड़े है महार कथा ये मंगलवार की कहती सब विस्तार इसमें ही है छुपा हुआ चमतकार का सार नाखो भक्त जन पूझते श्री हनुमत का नाम काच सवारे है सदार बजरंगी हनुमार माराजी हनुमार देव बड़े है महार माराजी हनुमार देव बड़े है महार झाल झाल